Hello students, welcome to my channel. बच्चों, आज class tenth mathematics NCERT chapter thirteen की ये दूसरी एक्सरसाइज जो कि ठोसों के संयोजन का आयतन अर्थात एक्सरसाइज 13.2 जो है आज हम स्टडी करेंगे। अब ये देखें कि इसी एक्सरसाइज 13.2 में जो ठोसों के संयोजन है उसमें कौन-कौन से फार्मूले हमें प्रयुक्त करने हैं। तो आयतन से संबंधित प्रयुक्त सूत्र क्या-क्या चीजें इसमें प्रयुक्त होंगी। पहला तो है कि गोले का, तो गोले का आयतन होता है V equals to four upon three pi R cube, जहां आर जो है इस गोले का त्रिज्या है। इसी तरह से अर्ध गोले का, तो अर्ध गोले का आयतन इसका आधा हो जाएगा, तो ये फोर अपान थ्री है तो ये टू अपान थ्री हो जाएगा, तो V equals to two upon three pi R cube. बेलन यानी सिलेंडर, सिलेंडर की हाइट h और रेडियस r है, तो इस बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच। इसी तरह से शंकु जो कोन है इसकी वर्टिकल हाइट h और slant height L, radius r, तो आयतन शंकु का v equals to one upon three pi R square h. घन यानी क्यूब, इसका साइड का क्यूब होता है, तो घन का आयतन v बराबर एल क्यूब यानी साइड का क्यूब। घनाभ यानी ये आपका हो गया क्यूबाइड, इस क्यूबाइड का आयतन हो गया एल बी एच, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे मोटाई या ऊंचाई। तो भाई प्रश्नावली तेरह दशमलव दो के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, एक ठोस एक अर्ध गोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है जिनकी त्रिज्याएं वन सेंटीमीटर हैं तथा शंकु की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर है। इस ठोस का आयतन पाई के पदों में ज्ञात कीजिए। मीन्स जो सूत्र हम प्रयुक्त करेंगे उसमें जो पाई का मान है बाईस बटा सात न लेकर के पाई को ही रहने देंगे। तो क्या कह रहा है कि एक ठोस के अर्ध गोले पर, मतलब हेमिस्फेयर, तो एक ये हो गया हेमिस्फेयर अर्ध गोला, इस अर्ध गोले के ऊपर, अर्ध गोले के ऊपर शंकु की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर है, यानी जो शंकु यहां पर कोन जो है इसके ऊपर रखा गया है इसकी हाइट जो है इस रेडियस के बराबर है, यानी यह एक सेंटीमीटर है रेडियस, तो इसकी हाइट भी एक सेंटीमीटर है। तो शंकु की ऊंचाई h जो है वह अर्ध गोले की त्रिज्या r यानी वन सेंटीमीटर के बराबर है। तो जो बनी आकृति है उसका आयतन होगा आयतन के लिए क्या करेंगे? इस अर्ध गोले का आयतन प्लस ऊपर रखे ये शंकु यानी कोन का आयतन, यानी दोनों के volume को, आयतन को ऐड कर देंगे। तो अर्ध गोले का आयतन two upon three pi r cube और ये शंकु यानी कोन का आयतन one by three pi r square h, दोनों में आर का मान समान है और पाई कॉमन है। तो इस तरह से हम इसमें से पाई आर स्क्वायर यानी one upon three pi r square common ले लेंगे, तो यहाँ से मिलेगा टू आर प्लस एच. इसकी वैल्यू पुट करते हैं तो one upon three pi small r का मान है वन, तो वन का स्क्वायर और ये हो गया two into one plus one. इस तरह से वन अपान थ्री और ये पाई और ये टू वन जा टू और प्लस वन थ्री, ये थ्री से थ्री कट जाएगा और आ जाएगा पाई क्यूबिक सेंटीमीटर। क्योंकि आयतन है तो आयतन की इकाई घन सेंटीमीटर यानी क्यूबिक सेंटीमीटर या क्यूबिक मीटर में होगी। तो यहाँ पर मात्रक सेंटीमीटर में दिए गए हैं, इसलिए इसका जो आयतन का जो मात्रक है यह सेंटीमीटर क्यूब में लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू, एक इंजीनियरिंग के विद्यार्थी रचेल से एक पतली एल्युमिनियम की सीट का प्रयोग करते हुए एक मॉडल बनाने को कहा गया जो एक ऐसे बेलन के आकार का हो, बेलन के आकार का, ये बेलन के आकार का हो गया, जिसके दोनों सिरों पर दो शंकु जुड़े हों, इसके दोनों सिरों पर ये दो कोन जुड़े हों। इस मॉडल का व्यास थ्री सेंटीमीटर, इसका जो व्यास है वह थ्री सेंटीमीटर और इसकी लंबाई 12 सेंटीमीटर, इसकी जो टोटल लंबाई है ये 12 सेंटीमीटर। यदि प्रत्येक शंकु की ऊंचाई दो सेंटीमीटर यानी ऊपर वाले की ऊंचाई दो सेंटीमीटर, नीचे वाले की भी ऊंचाई दो सेंटीमीटर, तो रचेल द्वारा बनाए गए मॉडल में अंतर्विष्ट हवा का आयतन ज्ञात कीजिए, यानी इसके अंदर कितनी हवा होगी इसका आयतन ज्ञात करना है। तो इसमें कहा गया है कि यह मान लीजिए कि मॉडल की आंतरिक और बाहरी विमाएँ लगभग बराबर हैं, तो डायमेंशन जब इसका बाहरी और मतलब इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों सेम है, जब दोनों सेम है तो अगर हम इसके टोटल volume को यानी आयतन को निकाल लें तो ये हमें मिल जाएगा कि इसका जितना volume है, आयतन है, उतना ही हवा इसके अंदर भरी है। तो क्या-क्या दिया गया इसमें? दिया गया है बेलन तथा शंकु के आधार की त्रिज्या यानी रेडियस दोनों का सेम है और ये हो गया थ्री बाई टू, क्योंकि मॉडल का व्यास थ्री सेंटीमीटर है तो रेडियस हो गया r equals to three by two यानी वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। शंकु की ऊंचाई टू सेंटीमीटर है बेलन की ऊंचाई कितनी हो जाएगी? टू सेंटीमीटर ऊपर से और टू सेंटीमीटर नीचे से निकल गया, कितना बचेगा? H बराबर 12 यानी टोटल 12 है तो इस 12 में से दो ऊपर का और दो नीचे का जोड़ के निकाल दीजिए तो 12 माइनस चार यानी 8 सेंटीमीटर। तो जो बीच बेलन वाला हिस्सा है इसकी लंबाई या ऊंचाई हो जाएगी 8 सेंटीमीटर। अब मॉडल में अंतर्विष्ट हवा का आयतन, तो बेलन का आयतन यानी ये जो बीच वाला भाग है प्लस दोनों शंकु का आयतन, ऊपर और नीचे जो दोनों कोण हैं इन दोनों कोण का आयतन। बेलन का आयतन होगा pi r square h. H दोनों में डिफरेंट है, इसमें एच डिफरेंट है और कोण में भी डिफरेंट है, इसलिए हम यहाँ पर बड़े वाले को यानी जो बेलन का है वो बड़ा है तो इसको हम कैपिटल एच लिखते हैं, आर का मान सेम है और कोण के लिए स्मॉल एच का प्रयोग करेंगे। तो pi r square capital H plus two, two क्यों? एक कोण ऊपर है और एक कोण नीचे है, तो एक कोण का होगा one upon three pi r square small h, तो दो कोण का टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इन दोनों को ऐड कर दें, जब दोनों को ऐड करेंगे तो आप इसमें देख रहे हैं कि कुछ चीजें कॉमन है, जो कॉमन है उसको कॉमन ले लीजिए। कॉमन इसमें से लेना इसलिए भी जरूरी है कि सभी में पाई और आर इस तरह से मान आएगा। अगर हम पाई को अगर कॉमन लेके सॉल्व नहीं करेंगे तो पाई का मान हमें फ्रैक्शन में दो दो बार सॉल्व करना पड़ेगा, इसलिए हम पाई वाले टर्म को कॉमन ले लेते हैं। तो pi r square common, bracket में बचेगा यहां से कैपिटल एच प्लस यहां से बचेगा two by three small h. अब इसकी वैल्यू पुट करते हैं तो पाई का मान twenty two upon seven, small r का मान 1.5 का स्क्वायर और capital H eight two upon three into small h two. अब यहां पे आप देखेंगे कि हो गया बाईस बटा सात और ये एक दशमलव पांच का स्क्वायर, तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, तो एक दशमलव पांच का स्क्वायर हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव और यहां से ये हो जाएगा टू टू जा फोर बाई थ्री, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और four twenty eight upon three. Okay, अब इस सेवन से इस ट्वेंटी एट को कट करिए तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ये फोर आ गया, थ्री से इसको कट कर दीजिए तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और वन और फाइव, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो मिला क्या twenty two into zero point seven five into four. अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 66 सेंटीमीटर क्यूब। अर्थात मॉडल में जो अंतर्विष्ट हवा का आयतन है वह छाछठ क्यूबिक सेंटीमीटर होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, एक गुलाब जामुन में उसके आयतन की लगभग 30 परसेंट चीनी की चाशनी होती है। 45 गुलाब जामुनों में लगभग कितनी चाशनी होगी यदि प्रत्येक गुलाब जामुन एक बेलन के आकार का है, जिसके दोनों सिरे अर्धगोलाकार तथा इसकी लंबाई 5 सेंटीमीटर और व्यास 2.8 सेंटीमीटर है। ये आकृति देखिए तेरह दशमलव पांच, ये डिब्बे में रखा गया है गुलाब जामुन। तो अर्धगोले का व्यास कितना है? 2.8 सेंटीमीटर। चलिए इसमें से एक रसगुल्ला निकालते हैं, ये लिया। अब इस रसगुल्ले में आप ये देखिए कि क्या क्या है। इसका व्यास 2.8 है तो रेडियस कितना होगा? 1.4 इधर का हो गया और 1.4 इधर का हो गया, तो 1.4 और 1.4 2.8 ये इसमें से निकल गया। टोटल लंबाई इसकी 5 सेंटीमीटर है। तो बेलन और अर्धगोले की आधार की त्रिज्या दोनों सेम होगी, जो कि यहां पर व्यास दिया गया है 2.8, तो इसका त्रिज्या रेडियस हो जाएगा 2.8 बाई टू यानी 1.4 सेंटीमीटर। बेलन की लंबाई, जो बीच वाला बेलन बेलनाकार हिस्सा है, इस बेलन की लंबाई कितनी हो गई? ये टोटल लंबाई 5 सेंटीमीटर है, 1.4 इधर से निकल गया, 1.4 इधर से निकल गया, तो 5 में से 1.4 प्लस 1.4 यानी 2.8 निकल गया, तो बच गया 2.2 सेंटीमीटर, यानी ये बीच वाले भाग की लंबाई है 2.2 सेंटीमीटर। अब एक गुलाब जामुन का आयतन कितना होगा, volume कितना होगा, तो क्या करें, इसके लिए हम करेंगे इन दोनों गोलों को सटा देते हैं। इन दोनों गोलों को सटा के देंगे तो क्या हो जाएगा, एक गोला बन जाएगा और ये बीच में एक सिलेंडर यानी बेलन बन जाएगा, दोनों के वालों को जोड़ देते हैं। तो चलिए, बेलनाकार आकृति का आयतन प्लस दो गुणे अर्ध गोले का आयतन, एक इसका और एक इसका। अब देखिए बेलन का आयतन हो गया pi r square h plus two into एक गोले का दो अपा दो two by three pi r cube, तो अभी हो जाएगा four upon three pi r cube. R का मान दोनों में सेम है, अब इसमें से पाई आर स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, तो यहां से बचेगा एच प्लस यहां से कॉमन ले लेंगे तो four upon three r. Value put कर दीजिए, पाई का मान twenty two upon seven, R का मान वन पॉइंट फोर का स्क्वायर और ये h two point two plus four upon three into one point four. अब यहां देखिए, यहां जो कटने लायक है उसको काट दीजिए, तो 1.4 का स्क्वायर होता है 1.96 और ये अंदर हो गया 2.2 और प्लस चार का 1.4 में गुणा कर लीजिए, तो चौदह चौको छप्पन, पांच दशमलव छह और बटा तीन। अब ये सात से इसको कट कर दीजिए तो सात दूना चौदह और पांच, सात बटे छप्पन, जीरो पॉइंट टू एट।
तो अब यहाँ से हो गया 22 गुड़े शून्य दशमलव दो आठ गुड़े, ये गुणा कर लेंगे तो 2.2 point two into three six point six plus five point six upon three जोड़ दीजिए तो ये ऊपर का हो गया बारह दशमलव दो बटा तीन। अब ये ऊपर वाली वैल्यू को हम गुणा कर लेते हैं तो ये 75.152 अपान थ्री सेंटीमीटर क्यूब, यह मिल गया एक गुलाब जामुन का। लेकिन इस प्रकार के 45 गुलाब जामुन इस डिब्बे में रखे गए हैं, तो 45 गुलाब जामुन का आयतन क्या हो जाएगा? 45 गुणे एक गुलाब जामुन का मिला है 75.152 अपान थ्री, ये थ्री से कट कर दीजिए तो ये 15 आ गया गुणे 75.152, ये मल्टीप्लाई करेंगे तो 1127.28 सेंटीमीटर क्यूब। पूरे आयतन का 30 परसेंट चाशनी है, जो इसका सिरा है, चाशनी है, वह 30 परसेंट है, इसलिए चाशनी का आयतन कितना हो जाएगा? 30 परसेंट ऑफ 45 गुलाब जामुन का आयतन, तो 30 बटा सौ, थर्टी परसेंट मतलब थर्टी अपान हंड्रेड, और 45 गुलाब जामुन का मिल गया एक एक दो सात दशमलव दो आठ, यानी ग्यारह सौ सत्ताईस दशमलव दो आठ। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो एक जीरो कट गया इससे, तीन से इसमें गुणा कर लेंगे और बटा दस है तो ये ऊपर आ जाएगा तीन तीन आठ एक दशमलव आठ चार बटा दस, एक दशमलव और शिफ्ट हो जाएगा बाएँ तरफ, तो three thirty eight point one eight four centimetre cube. अब ये पॉइंट वाले यानी पॉइंट वाला वैल्यू बहुत ही कम है तो इसको हम इग्नोर कर सकते हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि गुलाब जामुन में चाशनी का जो आयतन है वह 338 क्यूबिक सेंटीमीटर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, एक कलमदान घनाभ के आकार की एक लकड़ी से बना है जिसमें कलम रखने के लिए चार शंक्वाकार गड्ढे बने हुए हैं। घनाभ की बीमाएँ 15 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर इंटू 3.5 सेंटीमीटर है। प्रत्येक गड्ढे की त्रिज्या 0.5 सेंटीमीटर है और गहराई 1.4 सेंटीमीटर है। पूरे कलमदा कलमदान दान में लकड़ी का आयतन ज्ञात कीजिए। यह आकृति देखिए, ये पेन बॉक्स रखा गया, इसमें ये देख रहे होंगे इस लकड़ी में गड्ढे कटे हुए हैं पेन को रखने के लिए, और यह लकड़ी का जो आकार है, यह लकड़ी का आकार है कैसा? घनाभ के आकार का है, मतलब कि यह क्यूबाइड है। अब इसमें से इस तरह से काट करके निकाल लिया गया, तो जो घनाभ है इस घनाभ का पूरा आयतन कितना हुआ? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे मोटाई। तो ये हो गया 15 इंटू टेन इंटू थ्री पॉइंट फाइव, यहाँ दिया गया है 15 centimetre 10 centimetre into three point five centimetre. तो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 525 सेंटीमीटर क्यूब।
अब देखिए, इसमें से इस एक कोन के लिए हम अगर सॉल्व करते हैं तो कोन की हाइट जो है एच है, कोन की हाइट एच, तो शंकु के आधार की त्रिज्या 0.5 सेंटीमीटर, शंकु की गहराई एच 1.4 सेंटीमीटर। तो इस तरह से कलमदान से निकाली गई शंक्वाकार लकड़ी का आयतन कितना हो जाएगा? Four into one upon three pi r square h. एक शंकु का one upon three pi r square h, तो चार का चार से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, तो four into one by three twenty two upon seven और इंटू आर स्मॉल are का मान है जीरो पॉइंट फाइव, तो इसका स्क्वायर हो गया गुणे वन पॉइंट फोर, ये सात से कट जाएगा दशमलव दो। अब ये जो वैल्यू बची four into one by three, यहाँ से ट्वेंटी टू, इसका स्क्वायर हो गया जीरो पॉइंट टू फाइव और इंटू जीरो पॉइंट टू, अब ये आ गया चार दशमलव चार बटा तीन यानी एक दशमलव चार छह छह। अब इसको दशमलव के दो स्थान तक लिख लेंगे तो एक दशमलव चार सात घन सेंटीमीटर क्यूब। तो पूरे कलमदान में लकड़ी का जो आयतन है, जो घनाभ के आकार की लकड़ी है, उसके आयतन में से जो शंक्वाकार भाग काट के निकाला गया उसको माइनस कर देते हैं, तो 525 माइनस एक दशमलव चार सात तो यह जाएगा पांच सौ तेईस दशमलव पांच तीन घन सेंटीमीटर। एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है और इसके ऊपरी सिरे जो खुला हुआ है कि त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है। यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां, जिनमें प्रत्येक 0.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक गोला है, डाली जाती है तो इसमें से भरे हुए पानी का एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है। बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये एक शंकु है, इसकी हाइट जो है 8 सेंटीमीटर, इसमें पानी भरा हुआ है। तो इसमें जब कोई भी पत्थर या कोई गोली डालेंगे तो अपने आयतन के बराबर वो पानी हटाएगा, वो पानी बाहर की तरफ गिरेगा। अब देखिए, मान लेते हैं कि इसमें हमने जो है एन कंचे डाल दिए और जब यह इसमें डालेंगे तो ये अपने आयतन के बराबर पानी हटाएगा और ये पानी कहाँ गिरेगा, बाहर गिरेगा। अब क्वेश्चन के हिसाब से कह रहा है कि जब इन एन गोलियों को इसमें डाला जाता है तो एक बटा चार आयतन के बराबर, यानी शंकु के एक बटा चार आयतन के बराबर ये पानी हटाते हैं। इसका मतलब कि इन सभी गोलियों का जो आयतन है यह एक बटा चार कोन के आयतन के बराबर होगा। तो शंकु के आधार की त्रिज्या कैपिटल आर पांच सेंटीमीटर, शंकु की गहराई एच आठ सेंटीमीटर, शंकु में भरे पानी का आयतन हो जाएगा एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, गोली की त्रिज्या 0.5 सेंटीमीटर। मान लेते हैं कि एन गोलियां हैं तो एन गोलियों का आयतन हो जाएगा N into four upon three pi r cube.
गोलियों को शंकु में डालने पर गोलियों के आयतन के बराबर पानी गिरेगा। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि गोलियों का आयतन बराबर एक बटा चार शंकु का आयतन। मान रख देते हैं तो एन इंटू चार बटा तीन पाई आर क्यूब बराबर एक बटा चार इंटू एक बटा तीन pi r square capital H. Pi से पाई कट गया, नीचे तीन से तीन कट गया, एन बराबर capital R square capital H upon sixteen R cube. Value put कर दीजिए, कैपिटल आर का मान फाइव है तो फाइव का स्क्वायर इंटू एट, नीचे सिक्सटीन इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव का क्यूब। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये ज़ीरो पॉइंट फाइव का क्यूब है तो नीचे हो जाएगा five into five into five, ऊपर हो जाएगा वन के आगे तीन ज़ीरो, दशमलव हटाएँगे तो तीन ज़ीरो ये बढ़ जाएगा और इस पांच का स्क्वायर हो गया पांच गुणे पांच। अब ये दो पांच इसे कट गया, एक पांच इसको कट कर दीजिए तो ये 200 हो जाएगा, आठ दूना सोलह और दो सौ बटा दो यानी सौ, अर्थात बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या सौ होगी। ऊंचाई 220 सेंटीमीटर, आधार व्यास 24 सेंटीमीटर वाले एक बेलन, जिस पर ये देखिए 220 सेंटीमीटर ऊंचाई का एक बेलन है, इसी के ऊपर 60 सेंटीमीटर और त्रिज्या 8 सेंटीमीटर वाला एक अन्य बेलन आरोपित है, से लोहे का एक स्तंभ बना है। ये ये आ गया 60 सेंटीमीटर वाला भी इस पर आ गया। इस स्तंभ का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, जबकि एक घन सेंटीमीटर लोहे का द्रव्यमान 8 ग्राम होता है। तो देखिए इन कंबाइंड जो आकृति मिली है इसका आयतन निकालेंगे तो बड़े वाले बेलन का आयतन प्लस छोटे वाले बेलन का आयतन, तो बड़े बेलन की ऊंचाई दिया है 220, त्रिज्या 12 सेंटीमीटर, छोटे बेलन की ऊंचाई 60 सेंटीमीटर, छोटे बेलन की त्रिज्या 8 सेंटीमीटर। तो स्तंभ का आयतन हो गया बड़े बेलन का आयतन प्लस छोटे बेलन का आयतन। बड़े बेलन का हो गया pi capital R square capital H plus pi small r square small h, pi common ले, ले, ले लेते हैं तो capital R square H plus small r square h, इसका मान रख दीजिए तो 3.14 इंटू ये कैपिटल आर का मान 12 है तो 12 का स्क्वायर गुणे 220 प्लस 8 का स्क्वायर गुणे 60, तो तीन दशमलव एक चार ये हो गया बारह बारह एक सौ चौवालीस गुणे दो सौ बीस और आठ अट्ठा चौसठ गुणे साठ। अब इस बीच की वैल्यू यानी एक सौ चौवालीस गुणे दो सौ बीस आएगा इकतीस हजार छह सौ अस्सी, चौसठ गुणे साठ आएगा अड़तीस सौ चालीस। इन दोनों को जोड़ देते हैं तो तीन दशमलव एक चार गुणे ये आ जाएगा पैंतीस हजार पांच सौ बीस। इसका गुणा जब करेंगे तो आ जाएगा ये एक ग्यारह पांच सौ बत्तीस दशमलव आठ घन सेंटीमीटर क्यूब। स्तंभ का आयतन हो गया एक ग्यारह पांच सौ बत्तीस दशमलव आठ सेंटीमीटर क्यूब।
एक घन सेंटीमीटर आठ ग्राम के बराबर है। तो जो दिया गया है इसका आयतन ये हो जाएगा गुणे आठ ग्राम। तो ये जब गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा आपका eight nine two two six point four gram. ये देख रहे हैं कि जो है वैल्यू अधिक आ रही है तो इसको एक हज़ार से भाग दे देते हैं तो ये किलोग्राम में आ जाएगा। जब एक हज़ार से भाग देंगे तो दशमलव तीन अंक बाएँ खिसक जाएगा तो एक दो तीन आठ सौ बानवे दशमलव दो छह दो चार किलोग्राम। यानी दशमलव के दो स्थान तक स्तंभ का द्रव्यमान हो गया आठ सौ बानवे दशमलव दो छह किलोग्राम। एक ठोस में ऊंचाई 120 सेंटीमीटर और त्रिज्या 60 सेंटीमीटर वाला एक शंकु सम्मिलित है, जो 60 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर आरोपित है। इस ठोस को पानी से भरे हुए एक लंब वृत्तीय बेलन में इस प्रकार सीधा डाल दिया जाता है कि ठोस को पानी से भरे हुए एक लंब वृत्तीय बेलन में इस प्रकार सीधा डाल दिया जाता है कि बेलन की तली को स्पर्श करे। यदि बेलन की त्रिज्या 60 सेंटीमीटर और ऊंचाई 180 सेंटीमीटर है तो बेलन में शेष बचे पानी का आयतन ज्ञात कीजिए। तो अब आप देखिए, ये जो बड़ा बेलन है, यह 180 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई है, ये 60 सेंटीमीटर इसका व्यास है, इसमें पानी भरा हुआ है और जो आकृति है, यह आकृति इसमें डाल दी गई है। तो इसका मतलब जब यह आकृति इसके अंदर पड़ेगी तो अपने आयतन के बराबर पानी हटाएगी तो इसमें कितना पानी बचेगा, इसमें कितना पानी बचेगा। तो इसको क्या करें, इसमें से बड़े जो बेलन का आयतन है उस आयतन में से इन दोनों के आयतन को क्या करते हैं, घटा देते हैं। तो इतना घटा देंगे तो ये मिल जाएगा। तो शेष बचे हुए पानी का आयतन होगा बेलन का आयतन माइनस शंकु का आयतन और अर्धगोले का आयतन घटा देंगे। तो pi small r square capital H minus इसका one upon three pi r square h plus दो पर two by three pi r cube, यानी कोन का और प्लस आधे गोले का, सबका रेडियस समान है। तो अब ये वैल्यू मिल जाएगी पाई आर स्क्वायर ब्रैकेट में capital H minus one by three small h minus two upon three small r. ये देखिए ब्रैकेट जब ओपन करेंगे तो ये प्लस का माइनस हो जाएगा। तो बचे हुए पानी का आयतन हो जाएगा बाईस बटा सात गुणे वैल्यू रखेंगे साठ का स्क्वायर एक सौ अस्सी माइनस एक बटा तीन गुणे एक सौ बीस माइनस दो बटा तीन गुणे साठ, ये तीन से कटेगा तो ये चालीस हो जाएगा, तीन से कटेगा तो ये बीस हो जाएगा। अब ये आ जाएगा बाईस बटा सात गुणे तीन हजार छह सौ साठ का स्क्वायर, ये एक सौ अस्सी माइनस चालीस माइनस चालीस, तो इस तरह से बाईस बटा सात गुणे छत्तीस सौ गुणे एक सौ अस्सी माइनस अस्सी दैट इज सौ। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ये आ जाएगा ग्यारह इकतीस चार सौ अट्ठाईस दशमलव पांच सात एक घन सेंटीमीटर। अब ये देख रहे हैं कि घन सेंटीमीटर में आया बहुत अधिक है, तो होता है एक घन मीटर बराबर दस की घात छह सेंटीमीटर क्यूब। तो दस की घात छह सेंटीमीटर क्यूब से इसको भाग दे दीजिए, तो दस की घात छह से भाग दे देते हैं। जब भाग दे देंगे तो आ जाएगा मीटर क्यूब में, अब ये आएगा एक दशमलव एक तीन मीटर क्यूब। यानी बेलनाकार बर्तन में शेष बचे हुए पानी का आयतन होगा एक दशमलव एक तीन घन मीटर। इस क्वेश्चन में आप देख रहे होंगे एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलन के आकार की गर्दन, ये देख रहे होंगे जैसे सुराही होता है, तो इसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर है, इसका त्रिज्या एक सेंटीमीटर है और इसका त्रिज्या कैपिटल आर है, जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर है और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास आठ दशमलव पांच सेंटीमीटर है। इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा मापकर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन 345 घन सेंटीमीटर है। जांच कीजिए कि उस बच्चे का उत्तर सही है या नहीं, यह मानते हुए कि उपरोक्त मापन आंतरिक मापन है, पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखेंगे। तो ये बर्तन हो गया। अब इसमें आप जो है गोलाकार बर्तन का व्यास आठ दशमलव पांच सेंटीमीटर और इस तरह से तो गोलाकार बर्तन का जो व्यास है डी आठ दशमलव पांच सेंटीमीटर, तो त्रिज्या हो जाएगी चार दशमलव दो पांच सेंटीमीटर। बेलनाकार भाग की लंबाई ये जो दिया गया आठ सेंटीमीटर है, बेलन की त्रिज्या एक सेंटीमीटर। तो बर्तन में भरे पानी का जो आयतन होगा, गोलाकार भाग का आयतन यानी इस बड़े वाले का आयतन प्लस बेलनाकार भाग का आयतन इस ये जो बेलन के आकार का है, तो इसका हो जाएगा चार बटा तीन पाई आर क्यूब और इसका हो गया pi r square h. Value put करेंगे तो पाई ये चार बटा तीन capital R cube plus small r square h. अब जो है बर्तन में भरे पानी का आयतन pi times four upon three capital R cube plus small r square h. अब ये वैल्यू रखेंगे, कैलकुलेशन थोड़ा बड़ा है, तीन दशमलव एक चार गुणे ये चार बटा तीन, चार दशमलव दो पांच का क्यूब प्लस स्मॉल are का मान एक है तो वन का स्क्वायर और इंटू एट। अब यहां से चार बटा तीन इसका आप मल्टीप्लाई करेंगे तो चार दशमलव दो पांच गुणे चार दशमलव दो पांच गुणे चार दशमलव दो पांच, ये आएगा दशमलव के दो स्थान तक छिहत्तर दशमलव सात सात और इधर से आ गया आठ। इसको जब इसमें जोड़ लेंगे तो इधर की वैल्यू चार से गुणा करने पर आ गया तीन सौ सात दशमलव शून्य आठ बटा तीन और ये प्लस आठ। अब इसका मान आ गया एक सौ दो दशमलव तीन छह और ये आ गया आठ, जोड़ लिया तो एक सौ दस दशमलव तीन छह, तीन दशमलव एक चार से गुणा किया। ये गुणा करने के बाद मिला 346.53 सेंटीमीटर क्यूब। बच्चे द्वारा जो मापा गया आयतन है वह 345 क्यूबिक सेंटीमीटर है, जबकि गणना द्वारा यह 346.53 क्यूबिक सेंटीमीटर मिलता है। इसका मतलब कि बच्चे का उत्तर सही नहीं है। सही उत्तर है 346.53 क्यूबिक सेंटीमीटर।